पिछले काफी समय से डाइरेक्टर नितेश तिवारी फिल्म रामायन को लेकर चर्चे में है खबरे है कि इस फिल्म में रनबीर कपूर राम का किरदार निभाएंगे वही साई पल्लवी इस फिल्म में माता सिता का किरदार निभाएंगी ऐसे में अब रिपोर्ट्स की माने तो बॉल्यूड एक्ट्रेस लारा दत्ता और बॉबी देवल की भी फिल्म में एंट्री हो गई है रिपोर्ट्स के मुताबिक रामायन में रानी कैके के किर्दार के लिए एक्ट्रेस लारा दत्ता को एप्रोच किया जा रहा है इतना ही नहीं फिल्म में भगवान हनुमान जी के किरदार के लिए सनी देवल से बाचित की जा रही है इसके अलावा अब खबर आ रही है कि बॉबी देवल को कुम करन की भूमिका निभाने के लिए एप्रोच किया जा रहा है हाला कि अभी तक बॉबी का कोई फाइनल नहीं हुआ है वैसे एनिमल के सफलता के बाद बॉबी देवल के पास इस समय कई ओफरस आ रहे है ऐसे में देखना ये होगा कि एक्टर फिल्म को साइन करते है या नहीं कहा जा रहा है कि ये रामायन फिल्म साल 2025 में रिलीज होगी मुंबई से वेदिता प्रताप नेशन नाओ